विरोधी को अगर घेरना हो तो पहली शुरुआत उसके घर से करनी होती है और अगर उसके घर में ही उसे कमजोर कर दिया जाए तो उसके हौसले अपने आप टूट जाते हैं। आज Akhilesh Yadav ने एक बार फिर से पार्टी दफ्तर में बैठक की। आज की बैठक में भी लोकसभा चुनाव पर लंबी बातचीत हुई, लेकिन अखिलेश ने भाजपा को हराने के लिए इस बार गोरखपुर वाली हुंकार भर दी है। उन्होंने गोरखपुर जिले के पार्टी पदाधिकारियों के साथ चुनाव की रणनीति का प्लान तैयार किया, लेकिन दूसरी तरफ अयोध्या में मौजूद सीएम योगी राम मंदिर के नाम पर एक नया संदेश देते नजर आए। उन्होंने आज फिर अयोध्या से Samajwadi Party पर इशारों इशारों में बड़ा हमला किया। आज हम आपको यूपी की सियासत की बड़ी खबरों को विस्तार से बताएंगे, साथ ही ये भी बताएंगे कि बृजभूषण शरण सिंह के केस में दिल्ली पुलिस ने जो चार्जशीट दाखिल की है उसमें क्या खास है। तो बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Baat To Chubhegi. तो Akhilesh Yadav की कोशिश यूपी की हर एक लोकसभा सीट पर मजबूती से चुनाव लड़ने की है। पिछले एक हफ्ते से वो काफी एक्टिव भी नजर आ रहे हैं, लेकिन इस बार उन्होंने जिस गोरखपुर पर निशाना लगाने की कोशिश की है वो Samajwadi Party के लिए काफी मुश्किल है, क्योंकि बीते 6 साल में जब भी गोरखपुर में चुनाव हुए सपा को जबरदस्त हार का सामना करना पड़ा। अब गोरखपुर को लेकर Akhilesh Yadav ने जो प्लान तैयार कर रहे हैं वो कितना कामयाब होगा ये कुछ ही महीनों के बाद पता चल जाएगा।
Samajwadi Party का मिशन 80 ऑन। भाजपा के गढ़ पर अखिलेश का सीधा निशाना। गोरखपुर में सियासी गदर की पहली पिक्चर आई।
गोरखपुर से यानी जितने भी मेन बॉडी एक हो गई उनके जिला अध्यक्षों को बुलाया गया। इसके अलावा जितने भी प्रकोष्ठ हैं Samajwadi Party के उन सभी लोगों को बुलाया गया आज की इस बैठक में। और कहीं ना कहीं जिस तरीके से जो प्रशिक्षण शिविर होगा, क्योंकि वो अब हर एक लोकसभा में होना है।
सीएम योगी के गढ़ में फिर साइकिल चलाने की तैयारी।
अब हम लोग राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का निर्देश पाने आए हैं, पाएंगे ले जाएंगे।
24 की तैयारी के लिए, 24 की तैयारी के लिए।
क्या मकसद है? प्रशिक्षण भी होगा गोरखपुर।
हाँ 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 हाँ।
प्रशिक्षण शिविर की पूर्वांचल तैयारी।
अखिलेश की तैयारी पर भाजपा का हल्ला बोल।
भारतीय जनता पार्टी ने कहा है सभी 80 सीटों पर देश में, उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। ये पहले भी जो काम जो माननीय अखिलेश जी कह रहे हैं, पहले भी ये सब मिलकर कर चुके हैं।
इस बार भारतीय जनता पार्टी पिछली बार अपने परिवार की सीटें बचा लिए थे, इस बार वो भी सीट नहीं बचा पाएंगे। 80 की 80 सीटें मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी।
80 सीटों के मिशन पर सपा भाजपा में आर पार।
वरिष्ठ नेतृत्व ने जो नारा दिया है, और भारतीय जनता पार्टी नारा नहीं, पूरे संकल्प के साथ उस पर काम करती है। हम लोगों ने इस बार 80 की 80 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली।
गोरखपुर के लिए लाल गर्जना। भाजपा पर अखिलेश का surgical strike plan.
Samajwadi party के दफ्तर में पिछले 3 दिनों से हलचल काफी ज्यादा है। कभी यहां प्रशिक्षण शिविर होता है तो कभी अलग अलग जिलों के नेताओं से Akhilesh Yadav मुलाकात करते हैं। आज बारी गोरखपुर के नेताओं की थी, जिनके साथ सपा मुखिया ने लंबी बैठक की। दरअसल Akhilesh Yadav को बार बार 2018 का उपचुनाव याद आ रहा है, जिसमें सपा ने बड़ी रणनीति के तहत भाजपा को हरा दिया था। हालांकि इसके बाद जितने भी चुनाव हुए सब में सपा की हार हुई और यही वजह है कि आज Akhilesh Yadav को एकजुटता वाला संदेश देना पड़ा है।
यूपी की सभी 80 सीटों पर साइकिल दौड़ाने का सपना लेकर बढ़ने वाले Akhilesh Yadav ने अपनी पहली हुंकार भर दी है। सपा मुखिया लगातार पार्टी मुख्यालय में बैठक कर रहे हैं। तीसरे दिन उन्होंने मिशन गोरखपुर वाली तस्वीर साफ की और पार्टी के नेताओं से साफ तौर पर कहा कि सभी को गुटबाजी छोड़कर 24 के चुनाव के लिए एकजुट होना है। कोई ऐसी गुटबाजी नजर न आए जिससे पार्टी को चुनाव में नुकसान हो। Akhilesh Yadav ने यह भी कहा कि गोरखपुर, देवरिया, सलेमपुर और बांसगांव का प्रशिक्षण शिविर गोरखपुर में होगा। प्रशिक्षण शिविर के लिए जिले के नेताओं को समय और दिन तय करके पार्टी कार्यालय पर भेजने के लिए कहा गया है।
आज लखनऊ जिले के जो पार्टी के नेता हैं उनको बुलाया गया था और उनके साथ Akhilesh Yadav ने बैठक की है। ये बैठक तकरीबन 2.5 घंटे तक चली है। बैठक में ख़ास तौर से Akhilesh Yadav ने जो पार्टी के कार्यकर्ता पदाधिकारी आए थे उन्हें साफ तौर पर निर्देश दिया है कि पार्टी की जो गुटबाजी है उसे दूर किया जाए, यानी सब लोग एकजुट होकर लोकसभा चुनाव की तैयारी करें, क्योंकि पार्टी की गुटबाजी से कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है।
Akhilesh Yadav ने बैठक में कार्यकर्ताओं से साफ तौर पर कहा कि इस बार लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों से आवेदन नहीं मंगाया जाएगा, किसी से कोई फीस भी जमा नहीं करवाई जाएगी, बल्कि जिले की सभी 9 विधानसभा सीटों के पदाधिकारी संयुक्त रूप से कुछ उम्मीदवारों के नाम भेजेंगे और उसका सर्वे करवाने के बाद पार्टी उम्मीदवार तय करेगी।
गोरखपुर से ली गई इस बैठक में अखिलेश ने गठबंधन को लेकर एक बड़ा इशारा भी किया। उन्होंने कहा कि 23 जून को पटना में विपक्षी दलों की बैठक के बाद बहुत सी नई चीजें भविष्य के लिए तय हो जाएंगी। इस बैठक में काजल निषाद समेत जिले के तमाम बड़े पदाधिकारी पहुंचे थे।
गोरखपुर के आज तमाम जो नेता हैं उनको बुलाया गया है पार्टी कार्यालय पर। गोरखपुर में कुल 9 विधानसभाएं आती हैं। सभी 9 विधानसभाओं में जितने भी पार्टी के प्रभावशाली नेता हैं, जो पदाधिकारी हैं, उन सभी लोगों को बुलाया गया। जो निवर्तमान वहाँ पार्षद चुने गए हैं, नवनियुक्त पार्षद हैं, उन सभी लोगों को आज इस बैठक में बुलाया गया है।
गोरखपुर वो किला है जो भाजपा का सबसे मजबूत गढ़ माना जाता है। पिछले 8 बार के चुनाव में भाजपा की लगातार यहां से जीत हुई। योगी आदित्यनाथ खुद 5 बार इस सीट से संसद पहुंचे, लेकिन Akhilesh Yadav 2018 में हुए उपचुनाव की वो तस्वीर देख रहे हैं जब उनकी सियासी रणनीति ने भाजपा को पटखनी दे दी थी। योगी के सीएम बनने के बाद उन्होंने संसदीय पद से इस्तीफा दिया था। योगी के इस्तीफे के बाद गोरखपुर लोकसभा सीट खाली हो गई थी। मार्च 2018 में हुए उपचुनाव में सपा गठबंधन ने भाजपा को हरा दिया था, जब अखिलेश ने निषाद पार्टी से गठबंधन किया था और संजय निषाद के बेटे प्रवीण निषाद को प्रत्याशी बनाया था। नतीजा ये हुआ कि प्रवीण निषाद ने भाजपा के उपेंद्र दत्त शुक्ला को 22,000 वोट से शिकस्त दे दी। अखिलेश के पास अगर 2018 उपचुनाव के आंकड़े हैं तो भाजपा के पास 8 चुनावों का इतिहास। इसके अलावा विधानसभा चुनाव में भाजपा ने सपा को गोरखपुर की एक भी सीट जीतने नहीं दी, जबकि मेयर चुनाव में भी सपा को करारी शिकस्त दी और एक बार फिर भाजपा के हौसले बुलंद हैं।
इस बार भारतीय जनता पार्टी पिछली बार अपने परिवार की सीटें बचा लिए थे, इस बार वो भी सीट नहीं बचा पाएंगे। 80 की 80 सीटें मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी जीती।
वो कह रहे हैं 80 सीट वो जीतेंगे।
80 की 80 सीटें। मैं आज ये बताइए, मैं पहले कहता था ना कि 17 के 17 नगर निगम जीतेंगे, आपके रिकॉर्ड में कहीं होगा?
Akhilesh Yadav ने कहा कि 80 सीट जीतेगी सब।
हाँ, हम लोग कहते थे ना, आप देखिएगा 80 की 80 सीटें हम लोग जीते।
सपा, बसपा, कांग्रेस, इन तीनों दलों का एक वोट कॉमन था जो मुस्लिम वोट था। उसी के आधार पर ये सरकारें बनाया करते थे। अब मुस्लिम वोट कांग्रेस से भी खिसक गया है, मुस्लिम वोट Samajwadi Party से भी खिसका है, मुस्लिम वोट बसपा से भी खिसका है।
2018 के उपचुनाव में अगर सपा गठबंधन की जीत हुई थी तो इसमें बसपा के समर्थन का भी योगदान था। तब टक्कर सीधे सीधे सपा और भाजपा की थी, लेकिन 24 के चुनाव में बसपा भी मजबूत कड़ी होगी। ऐसे में भाजपा को अभी से ही 80 की 80 सीटों पर जीत का रास्ता आसान नजर आ रहा है।
मुझे लगता है कि 2014, 2017, 2019, 2022 और अब 2023 लगातार प्रदेश की देवतुल्य जनता ने और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सम्मानित देवतुल्य नागरिकों ने भारतीय जनता पार्टी का साथ दिया और लगातार जो दल एक दूसरे का इस तरह का गठबंधन बनाकर लोगों को बहकाने का प्रयास करते थे, लोगों ने उनको जवाब देने का काम भारतीय जनता पार्टी को समर्थन देकर किया है।
गोरखपुर योगी सरकार की एक बड़ी पहचान है और भाजपा इस किले को लेकर बहुत ज्यादा मुस्तैद भी है। ऐसे में अगर अखिलेश अपनी कोशिश गोरखपुर में कर रहे हैं तो लड़ाई रोमांचक जरूर होगी। ABP Ganga के लिए लखनऊ से अनुभव शुक्ला के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
बात सीएम योगी की, जो आज अयोध्या में थे। सीएम योगी ने ऐलान किया कि इस बार दीपोत्सव पर अयोध्या में 21 लाख दिए जलाए जाएंगे। यानी इस बार ऐसी तैयारी होने वाली है जो पुराने सभी रिकॉर्ड तोड़ देगी। यहां बड़ी बात यह है कि दिवाली से लोकसभा चुनाव की हलचल तेज हो जाएगी और जिस दिन राम मंदिर बनकर तैयार होगा उस दिन लोकसभा चुनाव की तैयारी अंतिम चरण में होगी। यानी भाजपा की कोशिश इस चुनाव में राम मंदिर के मुद्दे को इतना बड़ा बना देने की है जिससे विरोधी पस्त पड़ जाए।
सीएम योगी एक बार फिर अयोध्या पहुंचे और राम भक्तों के लिए बड़ा ऐलान कर दिया। बुधवार को उन्होंने हनुमानगढ़ी और राम मंदिर में पूजा अर्चना की थी। शाम के वक्त विकास की योजनाओं की समीक्षा बैठक की, राम मंदिर निर्माण की पूरी जानकारी ली और गुरुवार सुबह अयोध्या के भरतकुंड पहुंच गए। भरतकुंड से सीएम योगी ने ऐलान किया कि इस बार दीपोत्सव पर नया रिकॉर्ड बनेगा, 21 लाख दीपक जलेंगे।
ये नई अयोध्या है। दीपोत्सव का अलग आनंद। इस बार दीपोत्सव होगा तो भाइयों बहनों लक्ष्य रखिए, 21 लाख दीप प्रज्वलित होंगे अयोध्या के अंदर, 21 लाख दीप। और अयोध्या के हर घर में, जनपद के हर घर में दीप प्रज्वलन के कार्यक्रम होने चाहिए। राम जी की पेड़ी में भी होगा, नए घाट में भी होगा, हर मठ और मंदिर में भी होगा, सूरज कुंड, भरत कुंड।
अयोध्या का राम मंदिर अभी आकार ले रहा है, लेकिन जिस दिन ये बनकर पूरी तरह तैयार हो जाएगा उस दिन अयोध्या से बड़ी तस्वीर सामने आएगी। ये ऐसी तस्वीर होगी जिसको हर दिन लोकसभा चुनाव से पहले भुनाने की कोशिश होगी। सीएम योगी का गुणगान बताता है कि अयोध्या भाजपा के एजेंडे में कितना ऊपर है।
आज हमारी अयोध्या दुनिया की सबसे वैभवशाली नगरी बन रही है और जनपद सबसे वैभवशाली जनपद बन रहा है। एक बार फिर से अयोध्या त्रेता युग की याद दिला रहा है, जब राम राज्य की परिकल्पना को जब साकार किया गया था प्रभु श्री राम के द्वारा, आज उस ओर न केवल अयोध्या जा रही है बल्कि पूरे देश को प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में एक नई प्रेरणा भी दे रही है।
जिस भरतकुंड में सीएम योगी जनसभा कर रहे थे वो अयोध्या से 12 किलोमीटर दूर है, लेकिन इस मंच से सीएम योगी अगर भक्ति की बात कर रहे थे तो विकास के प्रोजेक्ट भी गिनवा रहे थे।
जिसने अयोध्या में जन्म नहीं लिया होगा वह भी प्रार्थना कर रहा होगा कि मुझे भी अयोध्या में जन्म लेने का सौभाग्य प्राप्त होता तो मैं भी सौभाग्यशाली होता। भाइयों बहनों, राम के बगैर हमारा जीवन अधूरा माना जाता है। प्रभु श्री राम को हम लोगों ने जिस रूप में देखा है, पूजा है, उनकी भक्ति की है और भक्ति साकार रूप से अब हम सबके सामने राम लला के रूप में मंदिर निर्माण के कार्य के साथ ही विराजमान होकर के हम सबको दर्शन दें।
भरतकुंड के मंच से सीएम योगी ने एक सियासी संदेश भी दिया। ये संदेश लोकसभा चुनाव को लेकर था। इसमें उन्होंने अयोध्या के सांसद लल्लू सिंह का नाम लिया और बड़ी बात कह दी।
भाइयों बहनों, अब अयोध्या के साथ कोई अन्याय नहीं कर सकता। अब अयोध्या का नाम लेने में कोई संकोच नहीं करता है। और अयोध्या आने के लिए तो अब कौन है जो लालायित न होता हो। आपने लल्लू सिंह जी को पहले सांसद बना दिया, अब हर व्यक्ति अयोध्या आने के लिए लालायित है। लेकिन आप चिंता मत करिए, अयोध्या के गौरव और अयोध्या के वैभव के साथ किसी किस्म को खिलवाड़ करने की छूट नहीं।
सीएम योगी जब भी अयोध्या में होते हैं तो विरोधियों पर हमला जरूर करते हैं। इस बार भी उन्होंने अपनी इस सियासी परंपरा को बरकरार रखा। उन्होंने किसी पार्टी का नाम तो नहीं लिया, लेकिन इशारा किसकी तरफ था ये सब समझ गए।
विकास के लिए पैसे की कमी नहीं है। पैसे की कमी तब होती थी जब सरकारी खजाने पे डकैती डालने वाले लोग सत्ता में बैठ करके परिवारवाद और जातिवाद का नृत्य तांडव करते थे, तब पैसे की कमी होती थी। हमारे लिए तो कौन है? हमारे लिए तो ये जनता जनार्दन ही परिवार है, प्रदेश ही परिवार है।
अयोध्या की एक एक चीज सीएम योगी को अच्छी तरह पता है। सड़क चौड़ीकरण को लेकर लोगों के सामने जो परेशानी हो रही है उसे भी सीएम योगी ने गिनवाया और कहा कि बड़े लक्ष्य को हासिल करने के लिए कठिनाई तो उठानी ही पड़ती है। सीएम योगी ने दावा किया कि 6 महीने में अयोध्या की सड़क दिल्ली के राजपथ जैसी हो जाएगी। ABP Ganga के लिए अयोध्या से ऋषि गुप्ता की रिपोर्ट।
कर्नाटक चुनाव के बाद से कांग्रेस ने जातीय जनगणना के मुद्दे को बड़ा सियासी हथियार बना लिया है। कांग्रेस की कोशिश यूपी में भी इस मुद्दे को बड़ा बनाने की है। इसकी पहली तस्वीर आज मथुरा से सामने आई, जहां कांग्रेस नेताओं ने जातीय जनगणना के मुद्दे पर सम्मेलन आयोजित किया। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में कांग्रेस इसी तरह के कार्यक्रम पूरे प्रदेश में चलाएगी, क्योंकि राहुल और प्रियंका गांधी ने इस मुद्दे पर बढ़ने का सीधा इशारा कर दिया है।
क्या कर्नाटक विजय के बाद कांग्रेस ने जाति वाली नई लाइन पकड़ ली है? क्या जातीय जनगणना का मुद्दा और आरक्षण की बात कांग्रेस को दोबारा सत्ता में ला पाई है? सवाल तो कई हैं, लेकिन कांग्रेस ने फिलहाल इस रास्ते पर अपने कदम बढ़ा दिए हैं। गुरुवार से यूपी में कांग्रेस ने एक नए अभियान की शुरुआत की। इसका नाम रखा गया है जातीय जनगणना कराओ आरक्षण बढ़ाओ सम्मेलन। इसकी पहली तस्वीर मथुरा से सामने आई, जहां कांग्रेस ने पिछड़ा वर्ग मंडलीय सम्मेलन किया। इसमें पार्टी के कई नए और पुराने नेता शामिल हुए।
हम कहते हैं कि जातिगत जनगणना हो जाने दो। इस देश को पता चलना चाहिए कि इस मुल्क में जो संसाधन है, जो जमीनें हैं, जो नौकरियों पे, बड़ी बड़ी नौकरियों पे लोग बैठे, वो कौन लोग हैं। जातिगत जनगणना हम इसलिए चाहते हैं।
कांग्रेस की सीधी मांग है कि देश में जातीय जनगणना करवाई जाए। ये मांग सपा भी करती आई है और बिहार की नीतीश सरकार ने इस पर कदम भी बढ़ा दिए थे। कुल मिलाकर विरोधी दलों ने 24 के चुनाव के लिए जाति वाले एजेंडे को धारदार हथियार बनाने की कोशिश शुरू कर दी है। कर्नाटक चुनाव में राहुल गांधी कई बार इस मुद्दे का जिक्र करते नजर आए थे।
हिंदुस्तान की सरकार की रीढ़ की हड्डी जो है सेक्रेटरीज, उसमें से सिर्फ 7% दलित, आदिवासी और ओबीसी वर्ग से आते हैं। तो अगर हम धन बांटने की बात करें, अगर हम सत्ता बांटने की बात करें, तो पहला कदम ये होना चाहिए किसकी कितनी आबादी है। यूपीए ने, कांग्रेस पार्टी ने 2011 में कास्ट बेस्ड सेंसस किया। पूरे देश की जातियों का डेटा उस सेंसस में है। मोदी जी, आप ओबीसी की बात करते हैं, उस डेटा को आप पब्लिक कर दीजिए। अगर सबको इस देश की प्रगति में शामिल करना है तो यह तो मालूम होना चाहिए कि कौन कितने हैं। और
कांग्रेस एक तरफ जहां ओबीसी वोटर को रिझाने की कोशिश में है, तो वो दलित वोटर को लेकर भी दांव चल रही है। यूपी से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक पार्टी ने दलित चेहरों को ही अध्यक्ष बनाया है, फिर चाहे वो बृजलाल खाबरी हों या फिर मल्लिकार्जुन खड़गे।
दलित वोटों को जोड़ने के लिए कांग्रेस गांव-गांव शिविर लगाएगी। लोगों को समझाया जाएगा कि कांग्रेस ने हमेशा दलितों के हितों की रक्षा की, यानी जो दलित वोट कांग्रेस से छिटक चुका है उसे दोबारा साधने की तैयारी है। ग्रामीण शिविर के दौरान ग्रामीण इकाई का भी गठन किया जाएगा। इसके अलावा जिला कमेटी और ब्लॉक कमेटी के साथ बूथ कमेटी भी तय की जाएंगी।
पहले 3 वोट थे। कांग्रेस ब्राह्मण को अपना वोट मानती थी, कांग्रेस मुसलमान को अपना वोट मानती थी और कांग्रेस दलित को, जाटव समाज को भी अपना वोट मानती थी। अब इन तीनों वोटों में सब वोट भारतीय जनता पार्टी के पास है। कांग्रेस मुक्त भारत ऐसे नहीं कहा है बिना सोचे समझे। माननीय मोदी जी ने नारा दिया कि कांग्रेस मुक्त भारत, तो ये अंग्रेजों से मुक्त भारत, कांग्रेस का मुक्त भारत माने अंग्रेजों से मुक्त भारत। तो अब कांग्रेस धीरे धीरे देश से समाप्त हो रही है, इसलिए कांग्रेस का तो अस्तित्व ही नहीं बचा है।
जातीय जनगणना के मुद्दे पर कांग्रेस लगातार मोर्चा खोलती हुई नजर आ रही है। राहुल गांधी ने बीते दिनों ट्वीट किया था। उन्होंने लिखा था, भारत सरकार में मात्र 7% सचिव दलित, आदिवासी या ओबीसी हैं। क्या भारत में इन वर्गों की आबादी बस 7% है? अगर हमें देश में सबको भागीदारी देनी है तो किस जाति की कितनी आबादी है ये पता लगाना पड़ेगा। प्रधानमंत्री जातीय जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक क्यों नहीं कर रहे हैं? राहुल गांधी ने कुछ दिन पहले एक और ट्वीट किया था। उसमें लिखा था, प्रधानमंत्री जी, वंचितों को खोखले शब्द नहीं, राजनीतिक और आर्थिक शक्ति की जरूरत है। 3 कदम उठाइए। 2011 की जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक कर देश में ओबीसी कितने हैं बताइए। आरक्षण से 50% वाला कैप हटाइए। दलितों और आदिवासियों को आबादी के अनुसार आरक्षण दीजिए। पिछले दिनों विपक्षी एकता की तमाम कोशिशों के बीच ये बात सामने आई थी कि तब तक विपक्षी एकता का कोई बड़ा मतलब नहीं होगा जब तक मुद्दों पर सहमति ना हो। अडानी मुद्दा हो या कोई दूसरा मामला, हर दल इस पर सहमत नहीं दिखा। लेकिन जातीय जनगणना और आरक्षण की सीमा बढ़ाने की मांग ऐसे मुद्दे हैं जिन पर करीब करीब सभी विपक्षी पार्टियां साथ आ सकती हैं और विपक्ष इसी मुद्दे को बड़ी ताकत बना सकता है। ABP Ganga के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
बात यूपी की डग्गा मार बसों पर जारी धुआंधार सियासत की। बीते दिनों यूपी परिवहन की ऐसी बसों की तस्वीरें वायरल हो चुकी है जिन्हें धक्का मारकर आगे बढ़ाया जा रहा है या फिर किसी तरह से उन्हें सड़क पर दौड़ाया जा रहा है। ऐसी एक तस्वीर को ट्वीट करके Akhilesh Yadav ने न सिर्फ योगी सरकार पर चुभने वाला हमला किया है, बल्कि 15 जून तक बसों की हालत में सुधार को लेकर परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह के दावे पर भी सवाल खड़े कर दिए।
ये नए उत्तर प्रदेश की नई बस सेवा है जिसे सड़क पर धक्का मारकर आगे बढ़ाया जा रहा है। इस वीडियो को सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने ट्वीट किया तो सियासत में बेचैनी बढ़ गई, क्योंकि परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने अधिकारियों को निर्देश दिया था कि 15 जून तक बसों की स्थिति सुधार दी जाए। 15 जून की तारीख आ गई, निर्देश पर कितना अमल हुआ, सबसे पहले परिवहन मंत्री से ही सुनिए।
देखिए, वो एक ही चीज़ को कई बार रिपीट करते हैं। एक बार आपने देखा होगा जो हमारी बस में जो वो उसमें जा रही थी, वर्कशॉप में जा रही थी, उसको भी उन लोगों ने ट्वीट किया, उसमें एक भी यात्री नहीं थे। उसके बाद अभी मैं देखता हूँ कि एक ही जो चीज़ है उसको बार बार ट्वीट करते हैं, तो ऐसा नहीं है। और ये सही है कि कोरोना काल में मैंने हमारे 2 वर्ष तक बसें नहीं खरीदी गई, तो उसके कारण से कुछ पुरानी बसों को जनता के हित में मुझे चलाना पड़ा था। लेकिन अब मैं जो सभी बेड़े को नए बसों के में उसको परिवर्तन कर रहा हूँ।
सवाल सिर्फ Akhilesh Yadav के ट्वीट करने का नहीं है, सवाल उन लाखों लोगों का है जो यूपी की सरकारी बसों में सफर करते हैं, क्योंकि कुछ दिन पहले ही एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें यात्रियों की जिंदगी से खुलेआम खिलवाड़ किया जा रहा था। ड्राइवर के पीछे बैठा यात्री कपड़े की रस्सी से गियर पकड़कर बैठा था। अगर हाथ से कपड़े की रस्सी छूट जाती तो बड़ा हादसा हो सकता था। सरकार तो कभी अपनी कमियां नहीं बताती, लेकिन हालात हर सच बयां कर देते हैं। आपको वाराणसी की कुछ तस्वीरें दिखाते हैं जो ये बताएंगी कि परिवहन मंत्री के 15 जून वाले निर्देश का जमीन पर क्या हाल है।
परिचालक की ये सीट आपको दिखाएंगे किस तरह से देख सकते हैं आप, ईंटे के ऊपर सीट रखी हुई है, ईंटा है और ईंटे के ऊपर परिचालक की सीट है जिस पर परिचालक बैठते हैं। इसके साथ साथ ये देख सकते हैं किस तरह का टूटा फूटा ये सीट पर रखा गया है। तो ये हालात हैं रोडवेज के हालात हैं जिसमें यात्री कर रहे हैं। और परिवहन विभाग द्वारा खुद परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने ये कहा था कि यात्रियों की सुविधा को देखते हुए उनके लिए बस जो है वो काफ़ी अच्छी बनाई जाए, जो बैठने में उनको परेशानी ना हो पाए। इसके साथ साथ साफ सफाई की व्यवस्था की जाए, पर्दे लगाए जाए, क्योंकि गर्मी है, धूप का समय है और धूप न यात्रियों को लगे, लिहाजा 15 जून तक एक सारी व्यवस्थाएं सही करने के आदेश दिए गए थे। लेकिन आप देख सकते हैं इस तरह से आदेश का अवहेलना की जा रही है रोडवेज द्वारा। तो तमाम तरह की बसें आपको देखने को मिल रही है इस रोडवेज बस स्टैंड पर। चौधरी चरण सिंह बस स्टैंड है ये बनारस का, यहाँ से लगभग पूर्वांचल में सभी जिलों में बसें जाती हैं।
यानी बसें बदहाल हैं, यात्री परेशान हैं। अगर कुछ सही सलामत है तो परिवहन मंत्री का 15 जून वाला निर्देश। कुछ ऐसा ही हाल कानपुर में भी है, जहां सरकारी बसों की तस्वीर चुभन पैदा करती है।
कहाँ से कहाँ जाती है ये बस?
ये प्रयागराज से कानपुर।
अच्छा, ये बस में इतनी गंदगी कैसे फैली हुई है?
अब गंदगी फैली हुई, सुबह झाड़ू लगवा के आते हैं।
हाँ।
अब यात्री हैं, पानी वानी सब पी पा के बोतल फेंक फाक देते, बाहर फेंकते नहीं हैं।
हाँ।
यही सब वजह से गंदगी है।
ये सीट, जिस सीट पे बैठते हो, बड़ी जर्जर लग रही है।
जर्जर क्या, ये तो अब वर्कशॉप का काम है ना, वर्कशॉप में ये जैसे वो लोग बताया जाता है करते हैं सब। बाकी सब ये सब देखिए गियर लीवर वो पूरा लट्टू उट्टू सब निकला हुआ है।
क्या दिखा रहे हो?
ये जो सब पूरा निकला हुआ है, ये सब देखिए मार गरम गरम फेंकता है।
हाँ।
कोई व्यवस्था मतलब ये सब हो ही नहीं पाती थी। अपने लोग ट्यूब लगा काम चलाते हैं अपना।
ये क्या ट्यूब खुद से लगाया है?
ये खुद से ट्यूब लगाए कि गरम गरम में फेंके ना।
ये क्या है, दिखाओ जरा, हम भी देखना
ये इंजन का है पूरा, ये बोनट है, देखिए ना सर, ये पूरा अगर ये नहीं लगाएंगे तो पूरा गरम गरम फेंकेगा, चेहरे में आएगा पूरा।
अच्छा, चेहरे पे आता है।
हाँ।
जो हाल वाराणसी और कानपुर का है, वही हाल मेरठ का भी है, जहां परिवहन मंत्री का आदेश बस के धुएं के साथ आसमान में उड़ चुका है।
ये बस मेरठ से सीधे रामपुर जा रही है। एक एक तस्वीर में आपको दिखाऊंगा कि देखिए जो निर्देश दिए गए हैं उसका असर फिलहाल तो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है। तमाम आप सीटें देख लीजिए, ये किस तरीके से यहाँ पुरानी हो चुकी हैं। ये सीटें यहाँ पर जो फटी हुई हैं, आप ये देखिए, ये स्थिति है। जो कहा है दयाशंकर सिंह ने कि इन व्यवस्थाओं को दुरुस्त कर दें, तो इस तरीके से ये सीटें यहाँ पर फटी हुई हैं। और ये देखिए पूरी तरीके से यहाँ पर ये गंदगी है और इन्हें साफ नहीं किया गया है। अब आप खुद सोचिए कि जो व्यवस्थाएं हैं वो उनके निर्देश देने के बावजूद जो दुरुस्त करती हुई यहाँ पर जो कर्मचारी हैं या जिन पर इसका जिम्मा है वो यहाँ पर आपको नज़र नहीं आ रहे। तमाम सीटें देख लिए किस तरीके से यहाँ पर फटी हुई हैं। कई शीशे ऐसे हैं कि जो बंद होने के लिए तैयार नहीं है। यानी 15 जून तक का जो अल्टीमेटम दिया गया है, हो सकता है कि कुछ बसों में ज़रूर जो व्यवस्थाएं हैं वो यहाँ पर दुरुस्त कर दी गई हों, लेकिन बाकी जगह ऐसी स्थिति नज़र नहीं आ रही है।
दरअसल परिवहन निगम की बसों में सुरक्षा और सुविधा को लेकर परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने बड़ा ऐलान किया था। कहा गया था कि 15 जून तक बसों के रखरखाव को लेकर एहतियात बरता जाए। हाल ही में बसों की दुर्दशा वाली तस्वीरें और वीडियो सामने आने के बाद इससे जुड़ी तमाम व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने का निर्देश भी दिया, लेकिन जमीन पर हालात कितने बदले हैं वो सबके सामने है। ABP Ganga के लिए वाराणसी से नितिन उपाध्याय और कानपुर से रतीश द्विवेदी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
बात बृजभूषण शरण सिंह की, जिनके ऊपर दर्ज उत्पीड़न के दो मामलों में कोर्ट में दाखिल रिपोर्ट राहत के साथ आफत का संदेश लेकर आई है। बृजभूषण शरण सिंह पर दर्ज दो अलग अलग मामलों में आज दिल्ली पुलिस ने रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल कर दी है। पोक्सो के तहत दर्ज मामले में पुलिस ने कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कर बृजभूषण शरण सिंह को राहत दी है, तो बालिग पहलवानों की ओर से दर्ज कराए गए केस में पुलिस की चार्जशीट बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किल बढ़ा सकती है।
यौन उत्पीड़न के आरोपों से घिरे बृजभूषण शरण सिंह के लिए राहत और आफत की खबर एक साथ आई है। दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण पर दर्ज दो अलग अलग मामलों में जांच रिपोर्ट दाखिल कर दी है। पॉक्सो एक्ट के तहत दर्ज केस में पुलिस की रिपोर्ट बृजभूषण शरण को राहत देने वाली है। नाबालिग के उत्पीड़न से जुड़े केस में पुलिस ने क्लोजर रिपोर्ट फाइल की है। यहां समझना होगा कि पुलिस क्लोजर रिपोर्ट तब फाइल करती है जब कोई ठोस सबूत नहीं मिलता। पटियाला हाउस कोर्ट में दिल्ली पुलिस ने क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कर केस को खत्म करने की मांग की है। पुलिस का दावा है कि कोर्ट में क्लोजर रिपोर्ट नाबालिग और परिजनों के बयान के आधार पर दाखिल की गई है। पुलिस की रिपोर्ट पर 4 जुलाई को कोर्ट में सुनवाई होगी।
जो रसलर्स की कंप्लेंट पर केस रजिस्टर हुआ था उसकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हुई है, तो उसके बाद हमने इसमें चार्जशीट है कंसर्न कोर्ट में फाइल कर दी है। इसमें सेक्शन 354, 354A और D इनके तहत हमने ब्रिज भूषण है उनके खिलाफ और मिस्टर विनोद तोमर हैं उनके खिलाफ भी 109, 354A, 354 and 506 IPC में चार्जशीट दाखिल कर दी है। पॉक्सको में हमने कैंसिलेशन के लिए फाइल किया है। ये हमने बेस किया है जो कंप्लेनेंट हैं उनकी स्टेटमेंट पर और जो एलिज्ड विक्टिम है उनकी स्टेटमेंट के ऊपर। तो based on that cancellation report has been filed.
वहीं दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण शरण सिंह पर दर्ज दूसरे केस में राउस एवेन्यू कोर्ट में चार्जशीट फाइल कर दी है। 1000 पन्नों की चार्जशीट में बृजभूषण सिंह पर कई आरोप लगाए गए हैं। धारा 354 यानी गलत इरादे से महिला पर हमला या आपराधिक बल प्रयोग, धारा 354A यानी अश्लील टिप्पणी करना और धारा 354T यानी पीछा करने के अपराध में ये चार्जशीट फाइल की गई है। चार्जशीट के साथ ही पुलिस ने डिजिटल एविडेंस के रूप में एक पेन ड्राइव कोर्ट में पेश किया है। इस मामले में राउस एवेन्यू कोर्ट में 22 जून को सुनवाई होगी। बृजभूषण के अलावा विनोद तोमर के खिलाफ भी पुलिस ने चार्जशीट दाखिल की है। यानी कि दूसरे केस में बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। इस बीच बृजभूषण के समर्थन में भाजपा एमएलसी देवेंद्र प्रताप सिंह का एक पत्र वायरल हो रहा है। यह पत्र 14 जून यानी गुरुवार को केंद्रीय खेल मंत्री को लिखा गया था। पत्र में बृजभूषण सिंह पर लगे आरोपों को साजिश बताया गया। वहीं बृजभूषण पर कार्रवाई की मांग कर रहे पहलवानों को विरोधियों की टूल किट करार दिया गया। भाजपा एमएलसी देवेंद्र प्रताप सिंह के इस पत्र ने राजनीति का पारा चढ़ा दिया है। ABP Ganga के लिए दिल्ली से अविनाश तिवारी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
एक फरमान ने दारुल उलूम देवबंद को सुर्खियों में ला दिया है। दरअसल दारुल उलूम देवबंद की ओर से जारी एक फरमान में दी जा रही तालीम के साथ अंग्रेजी की पढ़ाई पर रोक लगाई गई है। नई गाइडलाइन में उर्दू, फारसी और अरबी के अलावा किसी दूसरी भाषा की पढ़ाई पर निष्कासन की चेतावनी दी गई है और जिस पर सियासत भी तेज हो चली है। वहीं अल्पसंख्यक आयोग ने दारुल उलूम को नोटिस जारी कर संस्था के प्रमुख को 21 को तलब किया है।
कभी धर्म से जुड़े फतवों और कभी फैसलों को लेकर चर्चा में रहने वाला दारुल उलूम देवबंद एक बार फिर चर्चा में है। इस बार अंग्रेजी भाषा को लेकर उसका फरमान आया है। देवबंद में शिक्षा विभाग के प्रभारी मौलाना हुसैन हरिद्वारी ने नई गाइडलाइंस जारी की है। नई गाइडलाइन में दीनी शिक्षा पर जोर दिया गया है। अंग्रेजी या फिर दूसरी भाषा सीखने पर पाबंदी लगा दी गई है। दीनी तालीम के दौरान उर्दू, अरबी और फारसी की शिक्षा लेने की हिदायत दी गई है। आदेश नहीं मानने पर निष्कासन की कार्रवाई की चेतावनी दी गई है। दारुल उलूम देवबंद का यही फरमान न सिर्फ चर्चा में है, बल्कि भाजपा सरकार में मंत्री गुलाब देवी को चुभ रहा है।
प्रदेश में शिक्षा नीति सबके लिए है, इसमें कोई जाति, मजहब या कुछ ये चलेगा नहीं। सभी बच्चों के लिए हम समान समझते हैं और सभी को समान शिक्षा देना चाहते हैं। हम किसी मजहब की ओर नहीं ले जाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि बच्चे ऐसी शिक्षा ग्रहण करें जिससे हमारा लोकतंत्र जो है वो कायम रहे, एक स्वतंत्रता समानता कायम रहे, देशभक्ति की भावना कायम रहे। ये नहीं कि मजहब के प्रति वहीं तक सीमित रहे, ऐसी हमारी शिक्षा व्यवस्था नहीं है।
अंग्रेजी और दूसरी दारुल उलूम देवबंद के फरमान पर भाजपा के तेवर सख्त हैं। परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने दारुल उलूम के फैसले को छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करार दिया है।
शिक्षा को मजहब से इसको नहीं जोड़ा जाना चाहिए। आज अंग्रेजी देखिए, अंग्रेजी आज पूरे विश्व की भाषा बन चुकी है। लोगों को आगे जाने के लिए मैंने अंग्रेजी बहुत अनिवार्य है। आप अब विदेशों में जा कर के हिंदी और उर्दू थोड़ी बोलना है, वहाँ तो भाई अंग्रेजी है। या आजकल जितने जो टेक्नोलॉजी आ रही है, नई नई टेक्नोलॉजी अंग्रेजी के ही शब्दों में है वो, तो इसलिए ये नहीं है कि किसी नहीं करना चाहिए।
खास बात यह है कि अंग्रेजी भाषा को पढ़ने पर निष्कासन के फरमान को लेकर दारुल उलूम ने चुप्पी साध ली है। वहीं मौलाना सुफियान निजामी समेत दूसरे मुस्लिम धर्मगुरु दारुल उलूम के बचाव में उतर गए हैं। तर्क है, दारुल उलूम में अंग्रेजी पर बैन नहीं लगाया गया है, बल्कि सिलेबस को फॉलो करने की गाइडलाइंस जारी की गई हैं।
देखिए, एक बार फिर दारुल उलूम देवबंद के ताल्लुक़ से एक झूठी और बेबुनियाद बात बार बार मंज़र आम पर लाने की कोशिश की जा रही है और इसमें ये बात कही जा रही है कि दारुल उलूम देवबंद ने अपने छात्रों को और स्टूडेंट्स को अंग्रेज़ी की तालीम हासिल करने पर उनका निष्कासन करने का हुक्म जारी किया है। यकीनन ये बात वही हज़रात कर सकते हैं कि जो मदारिस के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडे के तहत और एक साजिश के तहत काम कर रहे हैं। हर इंस्टीट्यूशन का, हर इदारे का एक उसूल और ज़ाब्ता होता है।
दारुल उलूम देवबंद के बचाव में आए मुस्लिम धर्मगुरुओं की ओर से सफाई दी जा रही है कि देवबंद में पढ़ने वाले छात्रों को कंप्यूटर की भी शिक्षा दी जाती है, जो अंग्रेजी में होती है। ऐसे में देवबंद के फरमान को अंग्रेजी या फिर किसी दूसरी भाषा के विरोध से जोड़कर नहीं देखा जाना चाहिए। देवबंद का नया फरमान सिर्फ दीनी तालीम के लिए है।
ज़बान और इल्म कुदरत का करिश्मा है, वक्त और हालात के मुताबिक हासिल करना ज़रूरी है। जिसका मैनेजमेंट और सिलेबस जिस ज़बान की ज़रूरत महसूस करता हो उस वक्त वही ज़बान हासिल की जाएगी। एक ही वक्त में सारे इल्म हासिल करना नामुमकिन है।
जाहिर है कि दारुल उलूम देवबंद के फरमान पर दावों की शक्ल में जुबानी दंगल जारी है। ABP Ganga के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
बात उत्तरकाशी में कथित लव जिहाद पर जारी घमासान की। पुरोला में हिंदू संगठनों की पंचायत रद्द होने के बावजूद तनाव बरकरार है। पुलिस की सख्ती के बाद भी बड़ी संख्या में लोगों ने पुरोला जाने की कोशिश की। इस दौरान पुलिस और लोगों के बीच झड़प भी हुई है और इसकी तस्वीरें भी सामने आई। वहीं बजरंग दल ने पुरोला में प्रदर्शन किया, जिसे देखते हुए पुलिस ने चौकसी कड़ी कर दी है। और इस बीच मुस्लिम संगठनों की ओर से एक बार फिर 18 जून को देहरादून में महापंचायत करने का ऐलान किया है, जिससे शासन और प्रशासन की चिंता बढ़ गई है।
कथित लव जिहाद के मुद्दे पर पहाड़ का पारा हाई है। हिंदू संगठनों की ओर से बुलाई गई महापंचायत गुरुवार को ही रद्द कर दी गई थी। धारा 144 लागू है। बावजूद इसके उत्तरकाशी के बड़कोट से लेकर पुरोला तक बड़ी संख्या में लोग सड़कों पर नजर आए। कई जगहों पर पुलिस और लोगों के बीच झड़प की भी तस्वीरें सामने आईं। पुरोला जा रहे 60 लोगों को बड़कोट में गिरफ्तार किया गया। उधर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पुरोला में प्रदर्शन कर प्रशासन की कार्रवाई का विरोध किया।
सर पूरे देश में बन रही है, आप तो बहुत मजबूत स्तंभ है इस देश का। आपको पता है किस प्रकार से इस पूरे देश में इस प्रकार के षड्यंत्र को रचा जा रहा है। उन जिहादी गतिविधियों को अंजाम देने वाले मस्जिद मदरसे, उनके कट्टरपंथी मानसिकता वाले वो मौलाना ओवैसी जैसे वो लोग जो कहते हैं 15 मिनट के लिए, अरे भाई लोकतंत्र है, देश है, बात तो तुम लोकतंत्र की करते हो, लेकिन जब बात करते हो तुम अपनी कट्टरपंथी बातें करते हो।
प्रदर्शन और पुलिस की झड़प की तस्वीरें तब नजर आई हैं जबकि प्रशासन की ओर से उत्तरकाशी में पहले ही धारा 144 लागू कर दी गई थी। यहां तक कि प्रशासन ने हिंदू संगठनों को महापंचायत की इजाजत देने से भी इनकार कर दिया था। इसके अलावा पुरोला में बड़ी संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया था। ऐसे में अब जिला प्रशासन प्रदर्शन करने वाले बजरंग दल के कार्यकर्ताओं पर कार्रवाई की बात कह रहा है।
जनपदवासियों से यह अपील करना चाहूँगा कि जनपद में सौहार्दपूर्ण और प्रेम का, शांति का माहौल बनाने में सभी अपना सहयोग दें और यदि कोई शरारती तत्व या अराजक तत्व उस माहौल को बिगाड़ने का प्रयास करता है तो कृपया आप निकटतम जो पुलिस चौकी या थाना है वहाँ पर या उप जिलाधिकारी कार्यालय या जिला अधिकारी कार्यालय में उसकी सूचना ज़रूर दें ताकि हम उस पर तत्काल कार्रवाई कर सकें।
उत्तरकाशी के पुरोला में महापंचायत भले न हुई हो, लेकिन माहौल तनावपूर्ण है। इसे लेकर आसपास के जिलों में भी हलचल तेज है। टिहरी, देहरादून और हरिद्वार में पुलिस अलर्ट पर है। शासन प्रशासन के सामने सबसे बड़ी समस्या ये है कि हिंदू संगठनों की महापंचायत रद्द होने के बाद अब हरिद्वार में संतों ने लव जिहाद को लेकर मोर्चा खोल दिया है।
पूर्व काल में जो मुख्यमंत्री रहे उनको भी चेताया गया था कि पहाड़ में जो पलायन हो रहा है और ये जो धर्मांतरण का मुद्दा बढ़ रहा है, आज वो स्थिति लव जिहाद पर आ गई है। नाबालिग कन्याओं को जिस प्रकार से वो लोग उठा करके ले जाते हैं और उसके बाद ये जो घटनाएं पुरोला में हुई हैं, इसका जनता के द्वारा विरोध किया गया है। लेकिन मेरा ये कहना है कि कोई भी परिस्थिति अगर बिगड़ रही है तो राज्य सरकार को इस पर सख्ती से एक्शन लेना चाहिए।
कथित लव जिहाद के मामले ने उत्तराखंड में लैंड जिहाद का मुद्दा भी बड़ा कर दिया है। हिंदू संगठनों से लेकर साधु संतों तक लव जिहाद और लैंड जिहाद पर कड़े कानून की मांग कर रहे हैं। इस पर सीएम पुष्कर सिंह धामी ने जांच के बाद सख्त कार्रवाई के संकेत दिए हैं।
देखिए, कानून अपना काम कर रहा है। अगर कोई दोषी होगा तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होगी और उसमें कोई कोताही किसी के खिलाफ भी नहीं बरती जाएगी, चाहे कोई किसी भी समुदाय का हो। कानून किसी को भी अपने हाथ में लेने की इजाज़त नहीं देता है। हम अगर कहीं पर कोई मामला आ रहा है तो जांच कर रहे हैं, जांच करने के बाद उस पर कार्रवाई कर रहे हैं।
चुभने वाली बात यह है कि हिंदू संगठनों ने भले ही पुलिस प्रशासन की सख्ती को देखते हुए महापंचायत का कार्यक्रम रद्द कर दिया, लेकिन मुस्लिम संगठन 18 जून को देहरादून में महापंचायत पर अड़े हुए हैं। दावा है कि महापंचायत होगी, फिर जेल ही क्यों न जाना पड़े।
देखिए, पुरोला में जो स्थगित हुआ है वो पुरोला के लोगों का अपना मामला है और जो ये हमारे समाज का या हमारे संगठन का और जमीयत का कॉल है, ये अपना एक मसला है। वहाँ पर जो कुछ हुआ था, जो कुछ हो रहा था, वो तो हो चुका है। अब वहाँ कैसी महापंचायत की आवश्यकता थी? और ये जो महापंचायत होने वाली है ये एक सौहार्द का पैगाम है, मोहब्बत का पैगाम है। हमने हर धर्म के लोगों को इसमें बुलाया है, कुछ धर्म गुरुओं से भी इसमें बात करने की कोशिश करी है कि वो आएँ।
माना जा रहा है कि अगर देहरादून में 18 जून को मुस्लिम संगठनों की महापंचायत होती है तो पुलिस प्रशासन की चुनौती बढ़ सकती है। ऐसे में उत्तराखंड पुलिस ने कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए नए सिरे से तैयारी शुरू कर दी है।
अभी तक उत्तरकाशी जनपद के पुरोला टाउन में शांति व्यवस्था बनी हुई है और कुछ लोग जो भी पुरोला जाने चाह रहे थे उनको भी रोका गया है पहले ही, और शांति व्यवस्था के इंश्योर करने के लिए हमारा पुलिस फोर्स वहाँ पे अलर्ट है। इस प्रशासन और पुलिस अभी बातचीत चल रही है, वो शांतिपूर्वक होगा। मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे भी टाला जाएगा।
उत्तरकाशी में 19 जून तक धारा 144 लागू की गई है, तो देहरादून और हरिद्वार में पुलिस अलर्ट पर है। ABP Ganga के लिए उत्तरकाशी से विनोद कुमार और देहरादून से रवि कैंतुरा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
बात माफिया अतीक अहमद की हत्या से जुड़े उस सवाल की जो माफिया के मर्डर के 2 महीने बाद भी प्रयागराज पुलिस को चुभ रहा है। दरअसल अतीक अहमद और अशरफ की हत्या के 2 महीने बाद भी पुलिस पता नहीं लगा पाई है कि हत्या के पीछे शूटर्स का असल मकसद क्या था और उनके पीछे किसका हाथ था। इस बीच अतीक अहमद के गुर्गों के आतंक ने पुलिस के सामने एक नई चुनौती खड़ी कर दी।
15 अप्रैल की रात पुलिस कस्टडी में अतीक और अशरफ की हत्या के पीछे वजह क्या थी, 2 महीने बाद भी ये सवाल कायम है। प्रयागराज पुलिस अब तक इस सवाल का जवाब नहीं तलाश पाई है कि हत्या करने वाले तीनों शूटर्स का मकसद क्या था और तीनों शूटर्स ने अतीक और अशरफ की हत्या का फैसला खुद किया या फिर उन्हें मोहरे की तरह इस्तेमाल किया गया। माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की हत्या से जुड़े और भी कई सवाल हैं जिनके जवाब पुलिस तलाश रही है, लेकिन समस्या ये है कि पुलिस को अब तक एक भी सुराग हासिल नहीं हुआ है। मामले की जांच कर रही एसआईटी के सामने भी यही सवाल है। बता दें कि हत्या के वक्त मौके से पकड़े गए तीनों शूटर्स लवलेश तिवारी, अरुण मौर्य और सनी सिंह ने दावा किया था कि उन्होंने अपराध की दुनिया में नाम कमाने के लिए अतीक और अशरफ की हत्या की, लेकिन शूटरों के इस दावे पर पुलिस को शक है क्योंकि पुलिस ने उनके पास से विदेशी पिस्टल जिगाना और गिरशान बरामद की थी। इसे लेकर शूटर की ओर से दावा किया गया कि उन्हें विदेशी पिस्टल 2 साल पहले मारे गए गैंगस्टर जितेंद्र गोगी के गैंग से मिली थी, जो इस बात का संकेत है कि कहीं ना कहीं माफिया की हत्या में शूटर्स के पीछे किसी बड़े गैंग का हाथ है। ऐसे में अब एसआईटी ने शूटर्स का लाई डिटेक्टर टेस्ट और नार्को टेस्ट की तैयारी शुरू कर दी है।
माफिया अतीक अहमद और उसका भाई खालिद अजीम उर्फ अशरफ अब भले ही इस दुनिया में ना हो, उनका कत्ल किया जा चुका हो, उन्हें मौत के घाट उतारा जा चुका हो, लेकिन अतीक अहमद और अशरफ के गुर्गों का आतंक कम होने का नाम नहीं ले रहा है। इसी तरीके का एक नया मामला सामने आया है, जहां अतीक अहमद के जेल में बंद एक गुर्गे ने शहर के एक प्रॉपर्टी डीलर को फ़ोन पर धमकी दी है, 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी है और रंगदारी नहीं देने पर पूरे परिवार समेत मौत के घाट उतारने की धमकी दी है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।